हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ khasta thekua की रेसिपी जो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी ये बन करके तैयार होते हैं। बहुत ही आसान है इसे बनाना और देख सकते हैं बाहर से एकदम से क्रिस्पी और अंदर से एकदम से ये सॉफ्ट बन करके तैयार हुए हैं। काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी भी लगते हैं खाने में, जिसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस thekua को khasta khajur भी बोलते हैं। बिहार की ये ट्रेडिशनल रेसिपी है जो छठ पूजा में प्रसाद के लिए ये बनाया जाता है, बट प्रसाद के लिए जो बनता है वो घी में बनाया जाता है। तो चलिए इसे हम तेल में बनाएंगे, घी में नहीं बनाएंगे। आप चाहें तो इसको घी में भी बना सकते हैं। इस thekua को हम बिना किसी सांचे का एकदम बढ़िया से डिज़ाइन बनाएंगे। तो इसमें हमें सांचा की ज़रूरत नहीं है और मैंने ये जो बनाई है बिना सांचे का बनाई है। बहुत ही आसान है इसे बनाना, जिसे हर कोई आसानी से बना सकता है। जिसके पास सांचा है वो तो बना ही लेगा, जिसके पास नहीं है वो भी आसान तरीके से इस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए इस khasta khajur को बनाना शुरू करते हैं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले ली है और इसमें डालेंगे लगभग यहाँ पर मैं दो कप मैदे का यूज़ कर रही हूँ। मैदे को अच्छे से क्या करेंगे, छान लेंगे और एक कप के करीब, एक कप से थोड़ा कम ही है यहाँ पर शुगर पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। आप इसको पीस कर ही यूज़ करें, जो एकदम से बढ़िया से टेस्टी लगेगा खाने में। और यहाँ पर एक कप से थोड़ा कम मैं यहाँ पर सूजी ले रही हूँ। एकदम से बारीक वाला सूजी लेंगे, अगर मोटा वाला है तो मिक्सी जार में डाल करके पीस लें। और आधे कप यहाँ पर सूखे नारियल को मैंने मोटा वाला ग्रेटर में कद्दूकस कर ली थी, तो इसका मैं यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर जो नारियल का बुरादा आता है, डेसिकेटेड कोकोनट का भी यूज़ कर सकते हैं। आधा छोटी चम्मच डाल देंगे यहाँ पर इलायची पाउडर, एक छोटा चम्मच डाल देंगे सौंफ। और इन सबको क्या करेंगे कि अच्छे से हमें हाथों से पहले मिला लेना है। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो भी हमने इसमें डाली है ये अच्छे से मिक्स हो जाए। आप यहाँ पर मैदे के जगह पे आटे का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आधा आटा और आधा मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर एक चौथाई कप मैंने ले ली है देसी घी। इसे घी में बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बन करके तैयार होते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये खाने में। और घी से जो है एकदम से खस्ता बन करके तैयार भी होते हैं। तो यहाँ पर एक चौथाई कप घी डाल देंगे और घी डाल करके इसको यहाँ पर क्या करेंगे कि हमें हाथों से अच्छे से मिलाना है। इस तरह से अच्छे से मिलाएंगे तो बहुत ही ये अच्छे से ये बन करके तैयार होगा, एकदम से क्रिस्पी बन करके तैयार होगा। इसको इतना हमें मिला लेना है जितना कि अगर हम इसे हाथों में इस तरह से गोल गोल सा करें, यानी कि तो मुट्ठी में ऐसे बांधें तो अच्छे से बन जाए एकदम से। देखिए इस तरह से हमें इसे बना करके तैयार कर लेना है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर दो चम्मच के करीब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दूध। आप यहाँ पर दूध के जगह पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ज़्यादा हमें दूध या फिर पानी का यूज़ नहीं करना है, ज़रूरत के हिसाब से इसमें हमें डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालेंगे और अच्छे से मिलाते जाएंगे। तो यहाँ पर एक हाथ से नहीं, दोनों हाथ से अच्छे से इसे हम, हमें मिलाना है ताकि बढ़िया सा ये बने। ज़्यादा इसे हमें गीला नहीं करना है। रोटी के लिए जैसे आटा गूंथते हैं वैसा हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। तो इस तरह से दोनों हाथों से हमें इस तरह से रगड़ना है। देखिए मैं इस तरह से रगड़ के दिखा रही हूँ। इस तरह से इसको मलते जाना है इस तरह से तो बढ़िया से ये बन करके तैयार होगा। ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा इसमें पानी ही डालेंगे, दूध डालेंगे, ज़्यादा इसमें हमें दूध या फिर पानी का यूज़ नहीं करना है। तो देखिए कुछ इस तरह से इसे हमें बना करके तैयार कर लेना है। एकदम से इसे हमें गीला नहीं करना है, डो नहीं बना करके तैयार कर लेना है। अगर इस तरह से हम लड्डू बनाएं और गोल सा बन जाए वैसा ही हमें चाहिए। देखिए तो इस तरह से एकदम से परफेक्ट बन करके तैयार होगा ये। तो देखिए इस तरह से गोल गोल हमें कर लेना है। देखिए एकदम बढ़िया से ये लड्डू जैसा बन रहा है, तो ऐसे ही हमें चाहिए। इसके बाद क्या करेंगे कि हम इस तरह से हाथों पे रख करके और इस तरह से प्रेस करेंगे। देखिए इस तरह से दबाने के बाद साइड साइड में ये फट रहा है, तो ये ऐसे ही रहता है, जिससे कि एकदम से बढ़िया लगता है देखने में भी और खाने में भी एकदम से ये क्रिस्पी बन करके तैयार होते हैं। तो चाहे तो इसे हाथों पर या फिर इस तरह से चॉपिंग बोर्ड पे रख कर भी इस तरह से हमें बना लेना है। आसानी से ये बन करके तैयार हो जाते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छोटी सी कटोरी ले ली है और इस तरह से इसका डिज़ाइन बना देंगे। एकदम से गुड्डे बिस्किट जो होता है वैसा ये लुक आ रहा है। और चाहे तो सिंपल में भी इस तरह से बना सकते हैं, या फिर अगर पत्ता जैसा बनाना है तो क्या करना है हमें कि इस तरह से इसको हमें लंबाई वाला शेप देना है। इस तरह से लंबा करेंगे और इस तरह से चॉपिंग बोर्ड पे रख करके इस तरह से हमें लंबा कर लेना है। देखिए और इस तरह से मैंने यहाँ पर टूथपिक जो होता है इसका यूज़ की है। इस तरह से बीच में बीच में डिज़ाइन बनाएंगे और साइड साइड में इस तरह से हमें बना लेना है। बहुत ही आसान है इसे बनाना, आसान तरीके से ये बन करके तैयार हो जाते हैं। तो देखिए एकदम पत्ता वाला डिज़ाइन भी बढ़िया सा ये बन करके तैयार हो गए हैं। देखिए तो इस तरह से चाहें तो हमें बना करके तैयार कर लेना है। बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो चाहें तो आप डिज़ाइन बना सकते हैं या फिर सिंपल तरीके से भी बना सकते हैं। या इसमें क्या होगा कि टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस देखने में थोड़ा इसका लुक बढ़िया लगेगा। तो इस तरह से क्या करेंगे, हमें बना लेना है। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल रख दी थी पहले से ही गर्म होने के लिए। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें एक एक करके इस तरह से हमें डाल देना है। यहाँ पर हमें एकदम से गर्म तेल में ही डालना है। अगर ज़्यादा गर्म तेल नहीं रहेगा, यानी कि थोड़ा अगर गर्म रहेगा तो अगर इसमें हम डालेंगे तो क्या होगा कि ये टूट जाएगा। इसलिए यहाँ पर तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है ताकि अगर हम इसमें डालें ये फ्राई करने के लिए तो ये टूटे नहीं। तो इस बात का हमें खास ध्यान रखना है यहाँ पर। और बढ़िया से क्या करेंगे कि इसको हमें दोनों तरफ अच्छे से हमें कलर आने तक अच्छे से इसको तेल में हमें फ्राई कर लेना है। इसे फ्राई करने में लगभग हमें चार से पाँच मिनट तो लग जाएंगे ताकि ये अच्छे से पके। तो इस तरह से हमें अच्छे से इसको फ्राई कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने फ्राई कर ली है सारा, इस तरह से हमें निकाल लेना है। तो मैंने यहाँ पर एकदम बढ़िया सा सुपर टेस्टी, एकदम से बाहर से क्रिस्पी, अंदर से एकदम से नरम ये khasta thekua बना करके तैयार कर ली है, जिसे बनाना एकदम से आसान है। आप जब चाहें इसे घर में आसान तरीके से बना सकते हैं। इसे तोड़ने पर देख सकते हैं बाहर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम से ये सॉफ्ट नरम बन करके तैयार होते हैं। और दूध में बनाई है तो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं खाने में। आप पानी में भी बना सकते हैं, लेकिन दूध में बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बन करके तैयार होते हैं।
तो आज के khasta khajur thekua की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.